आज हम potato garlic रिंग बनाएंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको गैस पर एक कढ़ाई रखनी है और इसमें आपको ऐड करना है one and half tablespoon oil. Gas का फ्लेम आपको यहाँ लो रखना है। अब इसमें डालें आधा चम्मच जीरा। अब इसमें हमें डालना है लहसुन। मैंने 12 से 14 लहसुन की कलियाँ ली हैं और इनको मैंने अच्छी तरीके से कूट लिया है और वो इसमें ऐड कर दी हैं। अब हम इसे हल्का सा भुनेंगे। लहसुन को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा ही कि इसका कच्चापन भी ना रहे और लहसुन में से बहुत ही अच्छी खुशबू आए। तो अब हल्का सा भूनने के बाद इसमें जा रही है एक चम्मच चिली फ्लेक्स। इसे भी बहुत ही हल्का सा भूनना है, इन दोनों चीज़ों को ज़्यादा ना भूनें। अब इसके बाद इसमें जाएगा पानी। तो एक कप पानी मैंने डाला है और अब पानी में उबाल आने देते हैं। अब मैंने गैस का फ्लेम मीडियम कर दिया है। अब ये आप देख सकते हैं कि पानी में अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है। तो इस स्टेज पर हमें इसमें ऐड करनी है सूजी। तो मैं यहाँ पर इसमें थ्री फोर्थ कप सूजी ऐड कर रही हूँ। सूजी हमें बारीक वाली लेनी है। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए। बहुत ही जल्दी सूजी ये सारा पानी सोख लेगी। ये देखिए, सूजी ने सारा पानी सोख लिया है। इसे अच्छे तरीके से हमें मिक्स कर लेना है। ये देखिए, ये एक डो फॉर्म में बनके तैयार हो गई है। अब दो मिनट तक हम इसे इसी तरह पकाएंगे ताकि इसे हमारी जो सूजी है अच्छे से पक जाए। अच्छी तरह मिक्स करते हुए, दबाते हुए इसे पका लें। और अब ये सूजी सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है और इसे एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो सूजी को मैंने बोल में निकाल लिया है और सूजी हल्की सी अब ठंडी भी हो चुकी है। तो जब सूजी हल्की सी ठंडी हो जाए तो इसे हाथों से इस तरीके से आपको गूंदना है। सूजी को बहुत ज़्यादा ठंडा ना होने दें, हल्की सी गर्म हो तभी ये काम आपको करना है। अब मैंने यहाँ पर ये चार उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबाल कर छील कर अच्छी तरह मैश कर लिया है। आलू एकदम ठंडे हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक और वन थर्ड कप कॉर्नफ्लावर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप इसमें अरारोट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस सबको आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास ये potato rings बनाने के लिए बारीक सूजी ना हो तो आप मोटी सूजी को मिक्सी के जार में डालकर पीस कर फिर उसे बारीक कर लें। अब इस सबको अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। अगर इस स्टेज पर ये डो बहुत पतला सा है आपका तो आप इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये एकदम परफेक्ट है, इसलिए मैं और इसमें कॉर्नफ्लावर नहीं डाल रही हूँ। अब इस डो में से आपको एक मोटी सी लोई बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए, मैंने काफ़ी मोटी सी बड़ी सी लोई बना के तैयार कर ली है। और अब आपको सरफेस पर लगाना है थोड़ा सा ऑयल।
और इस लोई को आपको बेल लेना है। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा भी पतला नहीं बेलना होता है। बेलन पे भी थोड़ा सा ऑयल लगा लें और इसे बेल के तैयार करें। बहुत ज़्यादा पतला मैं इसे नहीं बेलूँगी, एक जैसा बेल के तैयार कीजिए इसे। अब मैंने इसे बेल के तैयार कर लिया है और अब हमें इससे रिंग कट करनी है। तो इसके लिए मैंने ये एक गिलास लिया है जिससे ये रिंग कट करेंगे हम, और एक ये छोटा ढक्कन लिया है। तो आप कोई भी कटोरी ले लें, गिलास ले लें जिसमें एक बड़ा हो और एक छोटा हो। तो पहले हम इस तरीके से ग्लास से इनको कट करेंगे। दो साइज़ के हमें लेने हैं, एक बड़ा और एक छोटा। बर्तन आप कोई भी ले सकते हैं, कटोरी, ग्लास या आपके पास रिंग कटर हो वो भी ले सकते हैं। ये garlic potato rings खाने में बहुत ही टेस्टी लगती हैं और आसानी से घर पर बन जाती हैं। अगर आप french fries खाना पसंद करते हैं तो आपको ये garlic पोटैटो रिंग बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। तो यहाँ पर ये देखिए, मैंने जो एक बड़ी रोटी बेली थी उससे ये चार पीस कट किए हैं। अब ये जो एक्स्ट्रा है इसे हम हटा देते हैं, वापस से उसी डो में लगा देंगे। और अब जो हमने ढक्कन लिया था उससे कट करेंगे बीच में। बीच में इसे रखें और कट करें। ये देखिए, इस तरीके से दबा दें, ये कट हो गया। ये देखिए, ये रिंग बन के तैयार हो गई। अब ये जो रिंग के बीच का हिस्सा बचा है इसे भी आप फ्राई कर सकते हैं, ये भी अच्छा लगता है, इसे आप अलग रखते हैं। अब इसी तरीके से हमें सारी रिंग बना के तैयार कर लेनी है। ये देखिए, ये हमारी रिंग बना के हम तैयार कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है इन रिंग को, तो इसी तरह की हमें इन्हें रखना है। बस बहुत ही आसानी से बन जाती हैं ये रिंग्स। अब इसी तरह सारे रिंग्स हमें बनाकर तैयार कर लेने हैं। अब इन्हें फ्राई करने के लिए हम इन्हें ऑयल में डालेंगे। ऑयल मीडियम हॉट है और गैस का फ्लेम भी मैंने मीडियम किया है। इनको बहुत ही सावधानी से डालिए क्योंकि ये थोड़े नाजुक होते हैं रिंग। अब जब तक रिंग ऊपर नहीं आएंगे तब तक हम इन्हें टच नहीं करेंगे। थोड़ी देर में ये ऊपर आ जाएंगे तब हम इन्हें पलट देंगे। अब ये आप देख सकते हैं कि जो रिंग है वो थोड़े फूल गए हैं और ऊपर आ गए हैं। तो इस स्टेज पर मैं इन्हें पलट रही हूँ। इससे क्या होगा कि इनकी जो लेयर होती है वो अच्छे से सेट हो जाती है और फिर ये अच्छे से सिक कर तैयार हो जाते हैं। अगर हम इन्हें कच्चे रिंग को ही पलटेंगे, टच करेंगे बार बार, तो इनका टूटने का भी डर रहता है। तो इनकी लेयर को अच्छे से सेकने दें, फिर इनको बाद में पलटें। अब इनको पलट पलट कर अच्छी तरह सेक कर हमें तैयार कर लेना है। इनका कलर बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन भी हमें नहीं करना है, कलर थोड़ा लाइट ही रखना है। अब ये सेक कर तैयार हो गए हैं तो मैं इन्हें प्लेट में निकाल लेती हूँ। और इसी तरह सारे garlic potato rings हमें सेक कर तैयार कर लेने हैं। Garlic potato rings बहुत ही डिलीशियस बने हैं, आप भी अपने घर पर इन्हें ज़रूर बनाइए, आपके बच्चों को ये बेहद पसंद आएंगे। तो मैं आपको ये एक पीस तोड़ के दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।